So hey guys, welcome back to another video. और आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं LG g8x का चार्जिंग टेस्ट, वो भी इसके 16.2 वाट वाले चार्जर से। इसको मैंने ख़रीदा था chargingcable.com से। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप वो जाकर ज़रूर वीडियो देख लीजिएगा। और ये जो चार्जर है वो कहीं से भी इंडियन चार्जर नहीं है, क्योंकि यहाँ पर यूरोपियन पन आपको देखने को मिलता है, बट यहाँ पर जो इसका आउटपुट है वो सेम टू सेम आउटपुट देखने को मिलता है जो इसका ओरिजिनल चार्जर है, यानी कि 16.2 वाट वाला। तो यहाँ पर ये कितना टाइम लेता है इसको फुल चार्ज करने में, क्योंकि ये जो स्मार्टफोन है वो पूरी तरीके से डेड है, इसको मैंने 0% पे कर दिया है, तो ये कितना टाइम लेगा इसको फुली चार्ज करने में, सारा कुछ आपको इस वीडियो में पता चल जाएगा। मैं हर 10-15 मिनट पे आपको बताता चलूँगा कि इसकी बैटरी कितनी चार्ज हुई है। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक देखिएगा, वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो हेलो गाइस, मेरा नाम महेश और आप देख रहे हैं गीक माही। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दें, क्योंकि मैं बहुत जल्द LG g8x का रिव्यू वीडियो लेकर आने वाला हूं। तो उस वीडियो को आप मिस बिल्कुल भी मत कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं इसकी चार्जिंग टेस्ट के साथ।
तो गाइस जैसा कि आप देख सकते हैं ये है मेरा LG का स्मार्टफोन जो कि पूरी तरीके से डेड है, और ये है मेरा टाइमर जो कि है Asus ROG Phone 3 का। इसी में मैं अपना टाइमर सेट करूंगा। और आप यहां पर देख सकते हैं कि ये है इसका ओरिजिनल केबल जो कि इसके साथ ही मिला था, USB A to USB Type C वाला केबल है ये। और ये हो गया चार्जर जिसका रेटिंग आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये 16.2 वाट वाला चार्जर है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इसका जो पिन है वो यूरोपियन है, ना कि इंडियन पिन है। तो इसको मैंने chargingcable.com से ख़रीदा था, तो आप वहाँ से जाकर देख सकते हैं। हालांकि वीडियो को मैं थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड करूँगा ताकि आप इस वीडियो में बोर ना हो। तो यहाँ से अब हम जल्दी से इसके टाइमर को यहाँ से सेट कर देते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि चार्ज लगाते ही ये जो स्मार्टफोन है वो ऑटोमेटिकली ऑन हो गया है। तो अब जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये जो स्मार्टफोन है वो अब यहाँ पर स्टार्ट हो गया है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं 10 मिनट के बाद इसका जो चार्जिंग है वो यहाँ पर 11% दिखा रहा है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि 10 मिनट के बाद 11% की और 20 मिनट के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये 21% चार्ज हो गया है और 1 घंटे 41 मिनट और ये चार्ज होगा। तो अब यहाँ पर 40 मिनट के बाद जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं ये 40 यहाँ पर इसकी बैटरी चार्ज हो गई है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं 1 घंटे 19 मिनट दिखा रहा है अब भी इसको फुल चार्ज होने में। तो अब यहाँ पर देख सकते हैं कि हमने यहाँ पर 1 घंटे के मार्क को अचीव कर लिया है। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं इसकी बैटरी 58% चार्ज हो गई है और 1 घंटे अब भी लगेंगे इसको फुल चार्ज होने में। तो अब यहाँ पर देख सकते हैं 1 घंटे 20 मिनट के बाद की कहानी 74% यहाँ पर चार्ज हो गई है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये 74% 1 घंटे 20 मिनट में चार्ज हुआ है। अब यहाँ पर 1 घंटे 40 मिनट बाद जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं इसकी जो बैटरी है वो 89% चार्ज हो गई है। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसको कितना टाइम लगेगा।
यहाँ पर अब अगले 20 मिनट के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कि 94% यानी 1 घंटे 50 मिनट बाद 94% ये चार्ज हुआ है। तो अब भी इसको कितना टाइम लगेगा फुल चार्ज होने में, आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब भी यहाँ पर 97% दिखा रहा है और यहाँ पर अब भी 2 घंटे पूरे हुए हैं। तो अब यहाँ से मैं जल्दी जल्दी सभी चीज़ों को फास्ट फॉरवर्ड कर दूंगा ताकि आप बोर ना हो। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि 2 घंटे 2 मिनट हो गया है। फिर उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कि 2 घंटे 6 मिनट। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि सभी चीज़ों को मैंने फास्ट फॉरवर्ड कर दिया है ताकि आप यहाँ पर अच्छे से समझ पाए रिजल्ट को। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने इसकी स्पीड को और भी बढ़ा दिया है ताकि रिजल्ट जो है वो जल्दी से जल्दी सामने हो। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि 2 घंटे और 9 मिनट के बाद, 2 घंटे और 9 मिनट के बाद इसकी बैटरी 100% चार्ज हो गई है। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी मैं कहूँगा कि इसका जो चार्जर है वो काफ़ी स्लो है। तो यहाँ पर अब इसका वायरलेस चार्जर का भी वीडियो बहुत ही जल्द आने वाला है।